देखिए ये जो है मिक्सचर और Alligation का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो सारे एग्जाम में आते हैं, तो इसका मैं आप सोल्यूशन बताऊंगा जिससे कि आप एग्जाम में इसको गलती ना कर पाएँ। तो देखिए 50 लीटर के एक मिश्रण में अल्कोहल और पानी का अनुपात क्रमशः एक दशमलव चार है। यदि 10 लीटर मिश्रण को निकाल लिया जाता है तथा 10 लीटर पानी डाल दिया जाए तब अल्कोहल तथा पानी का क्रमशः अनुपात क्या होगा। तो देखिए पहले तो हमारा है 50 लीटर मिश्रण, कितना है 50 लीटर, और इनका रेशियो कितना दिया गया है, तो अल्कोहल और पानी का जो रेशियो दिया गया है एक अनुपात चार में दिया गया है। जब भी हमारा अनुपात में दिया रहता है तो हमें हर एक क्वांटिटी को निकालने के लिए क्या करते हैं, जो हमारा अनुपात है उसको जोड़कर टोटल में भाग दे देते हैं। तो ये एक और चार कितना हो जाएगा पाँच, पाँच और टोटल कितना है पचास, पचास भागा पाँच यानी कि आ गया कितना दस, और जो हमारा अनुपात है उसमें गुना कर देंगे, यानी अल्कोहल में एक है अनुपात तो ये कितना हो जाएगा दस, और हमारा जो है पानी कितने के अनुपात में है चार, तो ये हमारा कितना हो जाएगा चालीस। तो हमारा अल्कोहल कितना हो जाएगा दस और पानी हमारा कितना हो जाएगा चालीस लीटर। अब कह रहा था कि यदि दस लीटर मिश्रण को निकाल दिया जाए, यानी पहले पचास लीटर था, अब हम दस लीटर मिश्रण निकाल रहे हैं, तो दस लीटर हम मिश्रण निकाल रहे हैं, तो ये भी कितने के रेशियो में निकलेगा, अल्कोहल और पानी का जो रेशियो है ये भी पहले के रेशियो में निकलेगा, यानी एक अनुपात चार के ही रेशियो में निकलेगा। अब जब एक अनुपात चार के ही रेशियो में निकलेगा तो फिर हम इन दोनों को जोड़ेंगे, चार और एक पाँच, पाँच को दस, दस को पाँच में भाग देंगे, यानी कि दस ऊपर लिखेंगे और नीचे में पाँच, यानी कि यहाँ पर दो आएगा। तो ये अल्कोहल हमारा निकला दो लीटर और वाटर जो है ये हमारा कितना, पानी कितना निकला आठ लीटर। अब देखिए हमारा पहले जो है अन-, अ, कितना था दस और चालीस था, यहाँ पर अल्कोहल और यहाँ पर हम पानी लिख देते हैं। तो पहले हमारा अल्कोहल कितना था दस लीटर और पानी कितना था चालीस लीटर, और हमारा निकला कितना है तो दो लीटर अल-, अ, पान-, अल्कोहल निकला है और आठ लीटर पानी निकला है। तो दो लीटर हमारा अल्कोहल निकल गया, यहाँ माइनस लगा देंगे, और आठ लीटर हमारा पानी निकल गया, तो यहाँ भी माइनस निकाल लेंगे, तो बचा कितना, तो यहाँ पर देखिए, अ, द-, दस में से दो गया कितना हो जाएगा आठ लीटर, और यहाँ पर हमारा कितना बचा बत्तीस लीटर। ये देखिए यहाँ पर हमारा कितना बचा बत्तीस लीटर। अब हमारा कह रहा था कि दस लीटर पानी डाल दिया जाता है, तो दस लीटर इसमें हम डालेंगे तो बत्तीस और दस कितना हो जाएगा आठ अनुपात बत्तीस और दस कितना हो जाएगा बयालीस। अब हम किस इसको काट देंगे तो यहाँ चार हो गया, यहाँ पर इक्कीस हो गया, तो हमारा फाइनल अनुपात कितना आ गया चार अनुपात इक्कीस, ये हमारा आंसर है।